Yo what's up guys, स्वागत है आपका फिर से एक और वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूँ सब मेरे भाई ठीक होंगे। तो भाई लोग इस वाली वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं भाई उन सभी कैरेक्टर्स की एबिलिटीज़ के बारे में जो आपको New state mobile के न्यू ईरा मोड के अंदर देखने को मिलते हैं। विस्तार पूर्वक बात करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पहली बार है तो ऐसी वीडियो देखने आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अपन टाइम नहीं वेस्ट करते, अभी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो भाई लोग यहाँ पर मैं एक बात क्लियर कर दूं, जो भी आप करेक्टर चूज करोगे भाई न्यू मूड के अंदर भाई सब करेक्टर की आपको तीन तरह की एबिलिटी देखने को मिलेगी। दो पैसिव एबिलिटी होगी और एक उसकी मेन एक्टिव एबिलिटी होगी, ठीक है। तो चलो बात करते हैं यहाँ पर पहले करेक्टर के बारे में जो अपना आता है सैम बेरी। अब यार सैम बेरी को आपको चूज करने का क्या फायदा होने वाला पूरा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ यहाँ पर। तो भाई लोग अगर आप सैम बेरी लेते हो तो यहाँ पर जैसे मैच स्टार्ट होता है तो पहले से भाई इसके पास तीन लेवल का हेलमेट होगा और एक लेवल की प्लाज्मा शील्ड होगी। ये दोनों आइटम भाई लेकर उतरेगा मैदान में, मतलब मैच में। यहाँ देखो मैच स्टार्ट हो रहा है बट इसके पास दोनों आइटम पहले से ही हैं। तो नेक्स्ट यहाँ बात करें इसकी भाई एक और खासियत के बारे में। भाई अगर ये हीलिंग का सामान यूज़ करे, जैसे ड्रिंक वगैरह लगाएगा, पेन किलर हो गया, इंजेक्शन वगैरह, जब फिर मेडिकेट यूज़ करेगा भाई वो कम टाइम में यूज़ करेगा दूसरे कैरेक्टर के मुकाबले, ठीक है। तो ये भी इसका काफ़ी फ़ायदा है। और बात करें यहाँ पर गाइज, अगर आप सैम बेरी लेते हो, अगर मैच के अंदर आप मर जाते हो भाई, तो यहाँ जैसे कि देखो भाई मैंने गिव अप कर दिया, तो यहाँ देखो भाई सैम बेरी को ओनली इस कैरेक्टर को भाई दो बार रीडिप्लॉय मिलता है, मतलब भाई ये दो बार रिकॉल होके आ सकता है और बाकी जितने भी कैरेक्टर भाई उनको एक ही बार मिलता है। चलो अभी आगे बढ़ते बात करें इसकी फाइनल एक्टिव एबिलिटी के बारे में। भाई देखो अगर आपके टीम में किसी ने सैम बेरी लिया है तो भाई अगर मान लो कि आपके टीममेट की हेल्थ कम है, तो जैसे भाई आप सैम बेरी की भाई फाइनल लास्ट एबिलिटी यूज़ करोगे भाई तो एक सर्कल बनेगा और जो भी आपके टीममेट उस सर्कल के अंदर होंगे तो अगर उनकी हेल्थ कम है या फिर शील्ड को डैमेज हुआ है भाई वो रिकवर हो जाएगा और साथ ही सैम बेरी अपने आप को भी रिकवर कर लेता है, हेल्थ को पूरी बूस्ट कर लेता है अगर आप इसकी तीसरी एबिलिटी यूज़ करोगे। और अगर आप एक बार इसकी तीसरी एबिलिटी यूज़ कर लेते हो भाई तो आपको 40 सेकंड वेट करनी पड़ेगी फिर से इसकी एबिलिटी यूज़ करने के लिए। तो भाई लो ये था अपना सैम बेरी और इसकी खासियत। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, बात करें नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में। चलो अब बात करते हैं यहाँ पर भाई शाय डी के बारे में। भाई ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो बात करें पहले इसकी पैसिव एबिलिटीज़ के बारे में, तो इसकी जो पहली खासियत है यार देखो कि इसका बूस्टर हमेशा फुल रहेगा, इसको कोई ड्रिंक लगाने की जरूरत नहीं पड़ने वाली, ना तो पेन किलर की जरूरत पड़ने वाली भाई मेरे, क्योंकि इसका बूस्टर स्टार्टिंग से लेकर मैच में अंत तक पूरा फुल रहेगा, ठीक है। इसकी पहली ये खासियत है। तो नेक्स्ट यहाँ पर इसकी खासियत ये है गाइस, अगर ये अटैक करती है, गोलियां चलाती तो इसको थोड़ा सा हल्का बूस्ट देखने को मिलता है। और साथ ही यहाँ पर ही एक और बात भाई, ये कोई भी गन पिक करे भाई, ये रीलोडिंग टाइम है गन का थोड़ा सा कम है, इसके लिए ये जल्दी गन को रीलोड कर देती है। अब बात करते हैं इसकी मेन एक्टिव एबिलिटी के बारे में। अब देखो यहाँ पर मैं रेस कर रहा हूँ दूसरे कैरेक्टर के साथ, वो पहले भागे हैं और जैसे मैंने इसकी भाई एबिलिटी यूज की तो भाई इसकी मूवमेंट स्पीड ज़्यादा हो गई है, देखो पीछे रह चुके हैं, ठीक है। तो शायद कि ये तीसरी एबिलिटी काफ़ी अच्छी है, इसको भाई काफ़ी अच्छा बूस्ट देती है भाई, इसकी मूवमेंट स्पीड मतलब एकदम बढ़ जाती है। बाकी कंट्रोल कैसे करना वो आपने देखना है, ठीक है। तो काइंड भाई ये भी अच्छी लगी।
तो अगर आप शाइडी की ये तीसरी एक्टिव एबिलिटी यूज़ करते हो एक बार, तो भाई दूसरी बार यूज़ करने के लिए आपको 30 सेकंड वेट करना पड़ेगा। चलो अभी आगे बढ़ते बात करें नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में। वो आता है अपना डांटे। भाई ये भी मतलब एक अलग लेवल का कैरेक्टर है। चलो बात करते हैं यहाँ पर पहले इसकी पैसिव एबिलिटीज़ के बारे में। तो इसकी पहली खासियत गाइज यही है कि भाई जब ये मैच स्टार्ट होता है भाई इसको भी पेन किलर ड्रिंक लगाने की जरूरत नहीं पड़ने वाली, पूरे मैच भाई इसका बूस्ट भी पूरा फुल रहेगा। बात करें यहाँ पर नेक्स्ट खासियत के बारे में, देखो डांटे का एक और फायदा भी भाई इसका जो हेड शॉट है उसका डैमेज ज़्यादा है दूसरे कैरेक्टर के मुकाबले। तो डांटे अगर आप लेते हो भाई, अगर आपका हेड शॉट अच्छा है तो भाई ये कैरेक्टर आपके लिए ज़बरदस्त होने वाला है। चलो अभी आगे बढ़ते बात करें डांटे की फाइनल एक्टिव एबिलिटी के बारे में। भाई देखो यहाँ पर मेरे पास प्लाज्मा शील्ड I think दो लेवल की है और इसकी एचपी है डेढ़ सौ, और जैसे मैंने इसकी तीसरी एबिलिटी यूज़ की तो यहाँ देखो भाई जो मेरी शील्ड है उसकी एचपी ढाई सौ हो चुकी है, ठीक है। तो जिस लेवल की इसने प्लाज्मा शील्ड उठाई होती है तो उस प्लाज्मा शील्ड के अंदर ये थोड़ी सी अलग से एचपी ऐड कर देता है और ये रहती है जस्ट 10 सेकंड के लिए। अब यहाँ देखो 10 सेकंड के बाद मेरी जो प्लाज्मा शील्ड है उसकी एचपी नॉर्मल हो चुकी है। वैसे डांटे बंदा है तो खतरनाक भाई, अगर ये तीसरी एबिलिटी यूज़ करेगा तो भाई इसको नॉकडाउन करने के लिए काफ़ी सारी गोलियां मारनी पड़ेगी क्योंकि ये अपनी शील्ड की पावर बढ़ा लेगा। तो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर ब्लॉकर के बारे में। भाई ये भी मतलब अपने लेवल का खतरनाक बंदा है। तो बात करें यहाँ ब्लॉकर की पैसिव एबिलिटीज़ के बारे में, तो ब्लॉकर की यहाँ पर पहली जो खासियत है भाई देखो जब मैच स्टार्ट होगा इसके पास ऑल की कस्टमाइज किट भाई पहले से होगी इसके बैग के अंदर, मैच स्टार्ट होने से पहले देख लो भाई। तो नेक्स्ट यहाँ पर खासियत है ब्लॉकर की भाई इसके पास अनलिमिटेड एमो होगी। जैसे यहाँ देखो फाइव की एमो मैंने ड्रॉप कर दी, मेरे बैग में अभी कोई फाइव की एमो नहीं है। मेरे पास है मशीन गन, जैसे कि चाहे चेकआउट करो भाई कोई भी एमो नहीं है। तो यहाँ पर मैं मशीन गन की सारी एमो मैं खाली कर देता हूँ, मतलब पूरी उड़ा देता हूँ ऐसे ही। अब देखो यहाँ पर भाई इसके पास अनलिमिटेड एमो होंगी, बट यहाँ पर आपने एक बात को नोटिस करना, इसके पास उसी गन की अनलिमिटेड एमो होंगी जो नॉर्मल आपको घरों में से मिल जाएगी। बट जो गन्स ड्रॉप में मिलती हैं जैसे ओम, पी नाइन्टी, लुनिक्स ए एम आर हो गई, ग्रीन फ्लेयर गन हो गई या फिर रेड फ्लेयर गन हो गई, भाई उनकी अनलिमिटेड एमो नहीं है, बट जो नॉर्मल गन्स हैं उनकी अनलिमिटेड एमो ब्लॉकर के पास होंगी। और नेक्स्ट यहाँ पर बात करें ब्लॉकर की खासियत के बारे में, भाई देखो ये कोई भी गन पिक करे, अगर आप बिना स्कोप ओपन करे भाई फायर करोगे तो भाई जो गोलियां वो कम स्प्रेड होंगी, कम बिखरेंगी, बंदे को ज़्यादा टच करेंगी, तो ये भी इसकी खासियत है। अब बात करते हैं ब्लॉकर की फाइनल एक्टिव एबिलिटी के बारे में। अब देखो सामने बंदा मेरे को डैमेज दे रहा है और जैसे मैंने इसकी फाइनल एक्टिव एबिलिटी यूज़ की तो पाँच सेकंड के लिए भाई ये शील्ड क्रिएट हो जाएगी और सामने बंदा मेरे को डैमेज नहीं दे पाएगा, और साथ ही भाई मैं खुद भी गोलियां नहीं चला पाऊंगा, ठीक है। आई थिंक ये वाली इसकी एक्टिविटी तब यूज़ की जा सकती जब इसको भागना पड़े, ठीक है। बाकी आप बताना इसके बारे में आप क्या सोच रहे हो। तो अगर आप ब्लॉकर की भाई एक बार फाइनल एक्टिव एबिलिटी यूज़ कर लोगे तो उसके बाद दूसरी बार यूज़ करने के लिए आपको भाई फोर्टी फाइव सेकंड वेट करना पड़ेगा। चलो अभी आगे बढ़ते बात करें नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में। तो नेक्स्ट अपना कैरेक्टर आती है मरिया गेल। भाई इसको मैं बोलूंगा जेट पैक की क्वीन। भाई बाकी जितने भी कैरेक्टर है उनको तो भाई आपको दो बार मिलता है ना जेट पैक यूज़ करने के लिए, बट ये लड़की एक साथ तीन बार जेट पैक यूज़ कर सकती है। जैसे कि यहाँ देखो, मतलब एक साथ तीन बार बैक टू बैक। बाकी जितने भी कैरेक्टर है उनको सिर्फ दो बार ही मिलता, ठीक है, ये तीन बार यूज़ कर सकती है।
और यहाँ पर ऐसा ही नहीं भाई, अब देखो और बात, अगर ये मशीन गन पिक करेगी, मतलब कोई भी मशीन गन की बात कर रहा हूँ, तो भाई उसकी रीलोडिंग स्पीड कम होगी और वो उसको काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल कर पाएगी। इसकी मूवमेंट थोड़ी सी अच्छी रहेगी मशीन गन के साथ। तो नेक्स्ट यहाँ पर बात करें इसकी मेन एक्टिव एबिलिटी के बारे में। अगर आप इसे यूज़ करो भाई तीन सेकंड के लिए इसके पास अनलिमिटेड जेट पैक आ जाता है भाई। ऐसी ऊंची ऊंची जगहों पर भाई ये आसानी से चढ़ जाती है। और जैसे आप इसकी एक बार एक्टिव एबिलिटी यूज़ कर लेते तो दूसरी बार यूज़ करने के लिए गाइज आपको एक मिनट की वेट करनी पड़ेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करें अभी नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में, वो अपना आता है रेड। भाई ये भी एक अलग किस्म का मतलब कैरेक्टर है जो यूनिक है। तो भाई लोग इसकी खासियत ये है भाई, इसकी मूवमेंट स्पीड ज़्यादा है, भागता तेज है और जंप इसका ज़्यादा है दूसरे कैरेक्टर के मुकाबले, जैसे कि यहाँ चेकआउट कर ही रहे हो, ठीक है। तो और चेकआउट करने के लिए भाई मैंने इस बंदे की रेड की रेस लगाई दूसरे कैरेक्टर के साथ। देखो पहले वो भागा, ठीक है, अब देखो इसकी मूवमेंट भाई भागने की स्पीड दूसरे कैरेक्टर से नॉर्मल से ज़्यादा है, ठीक है, वो देखो पीछे रह चुका है। नेक्स्ट इसकी खासियत भाई ये है, जब ये नॉक होता है तो भाई स्मोक करने की जरूरत नहीं पड़ने वाली आपको, भाई ये खुद ही अपने आप स्मोक कर देगा, भाई आ जाओ रिवाइव कर दो, ठीक है, कुछ ऐसा सीन होता है। अब बात करें इसकी फाइनल एक्टिव एबिलिटी के बारे में, भाई अगर आप इसकी फाइनल एबिलिटी यूज़ करोगे तो भाई ये ऐसा पूरी तरह स्मोक स्मोक कर देगा, मतलब एक काफ़ी अच्छा एरिया बना देगा स्मोक का, जैसे कि यहाँ चेकआउट कर सकते हो। और अगर आप एक बार इसकी फाइनल ये एक्टिव एबिलिटी यूज़ कर लेते तो भाई दूसरी बार यूज़ करने के लिए आपको थर्टी फाइव सेकेंड वेट करनी पड़ेगी। भाई स्मोक स्मोक कर दिया इसने तो। तो भाई लोग फिलहाल यही थे कैरेक्टर जो अभी ऐड किए हैं New state mobile के न्यू ईरा मूड के अंदर। बाकी टेंशन की बात नहीं यार, देखो आगे मेरे को लग रहा है और भी कैरेक्टर ये ऐड करेंगे, उनकी नई एबिलिटी ऐड वगैरह करेंगे, तो टेंशन की बात नहीं, जैसे और कैरेक्टर आएंगे तो वो भी एक्सप्लेन कर देंगे। तो होपफुली गाइस ये वीडियो आपने पूरी तरह एंजॉय की होगी, होपफुली आपको पता चल चुका भाई हर कैरेक्टर की अपनी कौन सी कौन सी एबिलिटी है। अगर मैंने कोई पॉइंट मिस करे तो कमेंट करके बता देना भाई कौन सा पॉइंट मैंने मिस किया, होपफुली मैंने सब कुछ कवर कर दिया, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना भाई, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ भाई, जिनको पता नहीं इसके बारे में था उनको पता चल जाए, वो भी पूरी तरह गेम को एंजॉय करें, ठीक है। और साथ ही गाइज मेरे को आप बताना कमेंट करके भाई आप कौन सा कैरेक्टर अभी यूज़ कर रहे हो, कौन सा कैरेक्टर आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो चैनल पर पहली बार है तो ऐसी वीडियो देखने चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय।